दोस्तों प्राण साहब भारतिय सिनेमा जगातितिहास के सबसे बड़े अभिनेता थे आज हम अपनी वीडियो के जरीए आपको इनकी फैमिली से मिलवाएंगे बता दें कि मशूर अभिनेता प्राण जी ने 1940 से लेकर 1990 के दशक तक अपनी जबरदस्त एक्टिंग से बॉलिवुड में अपनी एक बहुत बड़ी पहचान बनाई थी वो बॉलिवुड के बेहत सक्सेस्फुल अभिनेताओं में से एक है आईए अब मिलते हैं इनकी फैमिली से प्राण जी का जन्म 12 फरवरी 1920 को पुरानी दिल्ली में हुआ था बता दे कि इनका पूरा नाम प्राण कृष्ण सिकंद था उनके पिता का नाम केवल कृष्ण सिकंद था जो पेशे से सिविल इंजीनियर और सरकारी सिविल ठेकेदार थे इनकी मा का नाम रामेश्वरी था प्राण जी अपनी फैमिली में साथ भाई बहनों में से एक थे प्राण साहब के माता पिता की तस्वीर उपलब्द नहीं है शादी शुदा जिंदिगी की बात करें तो प्राण जी की शादी सन 1945 में शुकला आलू वालिया से हुई थी इनके तीन बच्चे हैं जिनका नाम अर्विंद, सुनिल सिकंद और पिंकी है बच्चों में सुनिल सिकंद प्रोफेशन से एक फिल्म निर्देशक है और उनकी शादी जियोती सिकंद से हुई है बेटी पिंकी की शादी हो चुकी है और उनके पती का नाम विवेक भला है दोस्तों बेटे अरविंद सिकंद के बारे में ज्यादा जानकारी इंटरनेट पर मौझूद नहीं है हाला कि जानकारी के मुताबिक हम आपको बताना चाहते हैं कि अरविंद सिकंद भी शादी शुदा है और उनकी पत्नी का नाम चित्रा है प्राण जी की फैमिली में उनके पोते पोतियां और नाती नातिन भी है प्राण जी की बेटी पिंकी भला के दो बच्चे हैं यानि प्रांड जी के नाती और नातिन जिनका नाम स्वाती भला और युवराज भला है अब बात करते हैं प्रांड जी के पोते और पोतियों की तो दोस्तों प्रांड जी के पोते पोतियों का नाम सुनेना सिकंद सिधार्थ सिकंद और अरजुन सिकंद हैं बता दें कि इनक पोते पोतियों और नाती नातिन के बारे में ज्यादा जानकारी इंटरनेट पर मौजूद नहीं है इसलिए हमने आपको इन सभी के नामों से परिशा करवाया ये थी मशूर खलनायक प्रांड जी की फैमिली सेलेब्रिटीज की फैमिली पर ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमार चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद